दोस्तों, आज के इस video में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आपका AU mobile banking आपने लॉगिन किया है तो इस video में हम आपको बताने वाले हैं AU mobile banking application को किस तरीके से आप यूज कर सकते हो। इस video में आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी, video को पूरा एंड तक देखना। सबसे पहले जब आप AU application को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप लॉगिन कर लीजिए अपना जो भी एम पिन आपने सेट किया है। अब देखिए इसमें आपको काफ़ी सारी सर्विसेज मिलती है, तो चलिए मैं आपको एम पिन डाल के इसमें लॉगिन कर लेता हूँ। एम पिन इंटर करने के बाद देखिए इस तरीके से सबसे ऊपर सेविंग अकाउंट, आपके अकाउंट में कितना बैलेंस सबसे ऊपर दिखा रहा है। ऊपर आप देखेंगे थ्री डॉट्स आ रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से व्यू प्रोफाइल पे क्लिक करके आप अपने प्रोफाइल का फोटो ऐड कर सकते हो और यहाँ से आप कस्टमर आईडी सब कुछ इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हो। आपका नीचे एड्रेस भी आ जाएगा। तो चलिए इसको हम बैक करते हैं। आपको और भी इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस video में बताऊं तो ऊपर थ्री डॉट सब दिखाई, ऑफर सब आ रहा है, सर्विस रिक्वेस्ट आ रहा है। सर्विस रिक्वेस्ट में आप यहाँ से चेक बुक अप्लाई कर सकते हो, डेबिट कार्ड अप्लाई कर सकते हो। चेकबुक के लिए चेकबुक पे हम टिक करेंगे। अब यहाँ पर न्यू चेकबुक अगर आपको अप्लाई करना है तो यहाँ से कर सकते हो। अच्छी सर्विसेज आपको ये प्रोवाइड करता है AU bank. Debit card पे क्लिक करके अगर आपको नया डेबिट कार्ड चाहिए तो वो भी आज इस एप्लीकेशन पे अप्लाई कर सकते हो। सबसे अच्छी बात है कि इसमें आप वर्चुअल डेबिट कार्ड देख सकते हो जो कि आपके सामने दिखा रहा है इस तरीके से। शो पे क्लिक करके आप इसका नंबर देख सकते हो और इसको इकॉम ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए यूज कर सकते हो। चलिए बैक आते हैं। अब यहाँ पर देखिए नीचे आपको चार पांच ऑप्शन दिख रहे हैं, जिसमें आपको सबसे ऊपर ऑप्शन है अकाउंट का। उसके बाद एफ डी आर डी, अगर आप F D R D open करना चाहते हैं तो ये आपके काम होने वाला है। अगर आपको किसी को पैसा ट्रांसफ़र करना है, अगर उसके दूसरा अकाउंट है, मान लीजिए दूसरी बैंक में उसका अकाउंट है, तो इस पर क्लिक करेंगे मनी ट्रांसफ़र पे, ठीक है। यहाँ से आप फंड ट्रांसफ़र कर सकते हो इजीली। इंटर पेई नेम पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ऐड न्यू पेई पे आप क्लिक करेंगे। अगर मान लो सामने वाले का अकाउंट AU bank में है तो इस पर करेंगे, अगर इन्हीं दूसरी बैंक में तो आप अदर बैंक पे करेंगे। उसका आईएफएससी कोड जो बैंक का रहता है उसकी पासबुक पे वो आप यहाँ पर इंटर करेंगे। जैसे ही आईएफएससी कोड इंटर करते हैं उसकी बैंक का नेम, उसकी बैंक का एड्रेस, कौन सी ब्रांच में उसका अकाउंट है, सब कुछ आ जाएगा। सही है तो ओके कर दीजिए। अब यहाँ पर उसका अकाउंट नंबर लिखेंगे, दोबारा अकाउंट नंबर कंफर्म करके यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद इंटर पेई नेम, सामने वाले का क्या नेम है वो आप यहाँ पर इंटर कर देंगे। उसके बाद नीचे आ रहा है निक नेम, छोड़ दीजिए इसको, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आप सिंपली ऐड पेई के ऑप्शन पे क्लिक। अब निक नेम में आप चाहे तो दोबारा वही नेम लिख सकते हो। ऐड पेई पे आप जैसे ही क्लिक करोगे दोस्तों, आपका देखिए सक्सेसफुली यहाँ पर इस तरीके से लिखा हुआ आ चुका है। आप सिंपली कंफर्म कर लीजिए। अब वेरिफिकेशन होगा, एक ओटीपी आपके फ़ोन नंबर पे जाएगा और यहाँ पर ओटीपी आ चुका है। सिंपली इंटर करके आपको इसमें वेरिफिकेशन करना है। यहाँ पर देख सकते हो सक्सेसफुली हमारा पेई ऐड हो चुका है। अब अगर आपको मनी ट्रांसफ़र करना है, सिंपली आप यहाँ पे पे नाउ के ऑप्शन पे सिंपली क्लिक करेंगे। अब इसको बार बार आपको ऐड करने की ज़रूरत भी नहीं है, ऑटोमेटिकली ये आ जाएगा। चलिए हम फिर से होम पेज पे आते हैं।
होम पेज पे आ चुके हैं, फिर से मनी ट्रांसफ़र पे हम करेंगे। अब आपका पे ही सक्सेसफुली इसमें ऐड हो चुका है। अब सिंपली यहाँ पे आप टिक करेंगे, आपका देखिए नीचे आ रहा है, इस पर टिक कर देंगे। अब कितना अमाउंट आपको भेजना है वो आप यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद simply I M P S N E F T जो भी आपको करना है कर सकते हो। ट्रांसफ़र मनी पे जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो एम पिन आपने सेट किया है वो आपको डालना होगा। कंफर्म कर लेंगे हम। फिर से ओ टी पी आता है क्योंकि वेरिफिकेशन के लिए इस पर ओ टी पी सेंड करता है। वो ओ टी पी आप जैसे ही एंटर करते हो तो आपका जो है यहाँ पर ट्रांसफ़र सक्सेसफुल हो चुका है, अमाउंट ट्रांसफ़र सक्सेसफुल। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर ऊपर शेयर पे क्लिक करके शेयर कर सकते हो। बाकी और ऑप्शन की बात करें तो एक बिल पे का ऑप्शन आता है जिस पे क्लिक करके आप मोबाइल का recharge, landline postpaid, DTH का रिचार्ज, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर का बिल यहाँ से पे कर सकते हो, बिल्कुल सिंपल है। अब क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करते करेंगे आप, यहाँ से आप न्यू क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हो। चलिए बैक करते हैं। एक है यूपीआई का ऑप्शन जिस पे आप देखिए क्लिक करते हैं, यहाँ से आप अपने यूपीआई आईडी बना सकते हो। यूपीआई रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है आपको सिंपली, और यहाँ पर जो आप चाहो वो अपनी यूपीआई आईडी सेट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, जिससे आप कोई सामने वाला अगर यूपीआई से पेमेंट करेगा तो आप सिंपली यूपीआई आईडी बता के उसको पेमेंट ले सकते हो। कौन सी बैंक में आपका अकाउंट है, तो चलिए AU में है तो AU को आप लिंक इसमें कर सकते हो। सबमिट पे क्लिक किया, सक्सेस हो गया। तो यहाँ से यूपीआई भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अब चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं हम। यूपीआई से आप पेमेंट को भी सेंड कर सकते हो। क्यूआर कोड को स्कैन करके अगर आपको पेमेंट करना है तो इस पर क्लिक करके जो भी क्यूआर कोड है सामने वाले का उसको स्कैन कर सकते हो। अब और कुछ इन्फॉर्मेशन है, इंश्योरेंस कर सकते हो, डेबिट कार्ड अप्लाई कर सकते हो, चेकबुक अप्लाई कर सकते हो सर्विस रिक्वेस्ट में जाके। उसके बाद वीडियो बैंकिंग है, कॉन्टैक्ट अस में आप कस्टमर के कॉन्टैक्ट कर सकते हो, मोबाइल फ्लाइट बस बुकिंग कर सकते हो, होटल बुक, गिफ्ट कार्ड, और यहाँ पर फास्टैग भी आप रिचार्ज कर सकते हो। अगर आपको एटीएम ढूंढना है, ब्रांच ढूंढना है तो इस पर हम टिक करके यहाँ से आप ढूंढ सकते हो जो भी नियरेस्ट है आपके ब्रांच या फिर एटीएम आपको फाइंड करना है तो। तो यहाँ पर सिंपली आप सर्च कर सकते हो पिन कोड डाल के, देख सकते हो आ चुका है हमारे पास एटीएम और ब्रांच दोनों। तो यही कुछ एप्लीकेशन है, इसमें एक एप्लीकेशन पे आप सब कुछ इस्तेमाल कर सकते हो, यूपीआई से लेकर flight book, mobile recharge, FD RD, bill pay, यानी कि अलग-अलग एप्लीकेशन डाउनलोड करने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आज के वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। अगर आपको इस पर रजिस्ट्रेशन करना है तो डिस्क्रिप्शन पे आप चेक कीजिए कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, इस पर वीडियो हमने बना रखा है। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलता है।